Hello friends, welcome back to my channel JP and mom vlogs. और आज एक और वीडियो लेके आ गई हूँ आपके लिए और आर्ट एंड क्राफ्ट से रिलेटेड वीडियो है। और जिसमें मैं क्या करूँगी, एक मतलब बोतल ली है, तो मैंने एक नहीं दो बोतल ली है, खाली बोतल है ये, कांच की बोतल है, ठीक है, ग्लास बोतल है। इनका रीयूज़ करके दिखाऊंगी, बहुत ही अच्छा इसका उपयोग होगा और बहुत ही अच्छी चीज़ बन जाएगी। तो इसलिए वीडियो को आप पूरा देखना और जो हमारे चैनल फर्स्ट टाइम देख रहे हैं प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। तो मैंने बोतल ले ली है, खाली बोतल, तो और टिश्यू पेपर लिया है, जो नैपकिन होते हैं उनका यूज़ किया है मैंने। तो सबसे पहले हमने क्या करना है, इसको गोल गोल सा ऐसे हाथ में इसको बना देना है, इसको मतलब इकट्ठा कर देना है टिश्यू पेपर को, ठीक है। और उसके ऊपर जो बोतल के ऊपर ढक्कन लगा हुआ है ना ब्लैक कलर का, उसके ऊपर हमने क्या करना है, फेविकॉल लगाना है। और फेविकॉल लगा के क्या करना है, जो ये टिश्यू लिया है मैंने, इसको उसके ऊपर पेस्ट कर देना है, ठीक है। तो अच्छे से पेस्ट करना है, इसको पूरा अच्छे से कवर कर देना है, ठीक है। तो मैं कुछ शेप देने जा रही हूँ, फेस की शेप देने जा रही हूँ, कुछ बनाने जा रही हूँ, ठीक है। तो आप वीडियो को पूरा देखिए तो आपको समझ में आ जाएगा अच्छे से, ठीक है। <clears throat> थोड़ा मेरी आवाज़ ख़राब हो रखी है क्योंकि मुझे कोल्ड हो रखा है, तो उसकी वजह से थोड़ा आवाज़ सही से नहीं निकलेगी, तो कोई बात नहीं, आप लोग थोड़ा एडजस्ट कर लेना, <laughs> ठीक है। तो अब मैंने थोड़ा सा एक टिश्यू पेपर और ले लिया क्योंकि उसकी अच्छे से शेप नहीं बन रही है, तो उसको पूरा अच्छे से कवर करने के लिए तो हम क्या करेंगे, और टिश्यू पेपर ले लेंगे, ठीक है। मैंने इसके छोटे छोटे से पीस कर लिए हैं ताकि इसका ऊपर से जो उसकी मुंडी बननी चाहिए, हेड बनना चाहिए, वो अच्छे से बन जाएगी, ठीक है। उसको फेविकॉल से अच्छे से हमने क्या करना, पेस्ट कर देना है, इधर से उधर से पूरा अच्छे से हमने इसको पूरा अच्छे से कवर कर लेना है, ठीक है। पूरा का पूरा कवर हो जाए अच्छे से, इसका क्या हेड बन जाएगा, ठीक है, जो हमने बनाना है उसका, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने क्या करा है, दो मोल्डेड क्ले ले लिए, उसको अच्छे से इकट्ठा कर लिया है दोनों को एक साथ में। उसके बाद फिर हम क्या करेंगे, जो फेस की जो शेप होती है वो इससे बनाएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले मैं क्या ऊपर वाला जो है उसको, जो हमने क्या है हेड बनाया, उसके ऊपर हम इसको कवर करेंगे मोल्डेड क्ले से। तो उसको रोटी की तरह हमने अच्छे से बना लेना हाथ से, चाहे तो आपके, आपके पास कोई कुछ का आ, मतलब कुछ बेलने के लिए हो तो उस तरह से आप बेल भी सकते हो, उसको नीचे रखे, ठीक है। मैं इसको हाथ से ही शेप दे रही हूँ, तो इस तरह से कर सकते हैं इसको। और ऊपर से इसके ऊपर मैंने इसको रख दिया है, जो क्ले है इसको रख दिया इसके ऊपर। फिर उसके नीचे से भी मैंने इसको कवर कर दिया है ताकि उसका पूरा फेस है जो वो कवर हो जाए, अच्छी सी शेप बन जाए, ठीक है। और उसके ऊपर से फिर मैंने ये लगा दिया है, देखिए, और एक बना के इसको ऊपर से बना दिया है क्योंकि ये मैं उसका हेड बना रही हूँ पूरा, तो अच्छे से बन जाएगा। तो मैंने क्या किया, उसका हेयर स्टाइल वगैरह बनाना है, तो इसकी वजह से मैंने इसके ऊपर भी एक पट्टी से लगा दी है, ठीक है। और इसी तरह से मैं ना नीचे से भी लगा रही हूँ पट्टी, ताकि ये अच्छे से इसका जो हम लोग डिज़ाइन बनाएंगे वो अच्छे से कवर हो जाएगा, ठीक है। इस तरह से बनाना है तो आप कुछ भी इसको अपना शेप दे सकते हो, जो भी आपके मतलब मन में आए कि आप कैसे बनाना चाह रहे हो, तो उसके अकॉर्डिंग मैंने ये बनाया है, तो आप लोग अपने हिसाब से बना सकते हो, ठीक है। ये सिर्फ आपको एक आइडिया मिल रहा है कि किस तरह से बनाना है।
ठीक है ना? तो वैसे ही हमारे पास काफ़ी सारी बोतल होती है, कांच की बोतल होती है, प्लास्टिक की बोतल है, तो आप उनका प्लास्टिक की बोतल का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है? और मेरे पास ये कांच की बोतल काफ़ी टाइम से पड़ी थी, तो मैं सोच रही थी कि क्या बनाऊँ क्या ना बनाऊँ, समझ नहीं आ रहा था। लेकिन आज इसका दिन आ ही गया, तो मैंने कहा चलो इसके अच्छे से एक डॉल बनाई जाए। तो मैं ये ना डॉल बनाने जा रही हूँ। तो बस इसका पहले फेस की शेप दे रही हूँ और ये थोड़ा ना आपको <clears throat> doll होगी तो ये अफ्रीकन टाइप की लगेगी आपको, ठीक है? जैसे होते हैं ना अफ्रीका के लोग, उनके बालों की शेप होती है थोड़ा सा, वो अगर अच्छे से तैयार हो जाते हैं रेडी होके, तो उस तरह से मैं बनाने जा रही हूँ। क्योंकि ये एकदम से बोतल है तो बोतल में बिल्कुल उसी तरह की शेप आ रही थी, तो मेरे माइंड में यही आया कि मैं इस तरह से बना देती हूँ। तो बस मैंने इसकी आँखों की शेप दे दी है, ऊपर से क्या मैंने एक पट्टी लगाई थी, तो उसके बालों के ऊपर मैंने ये थोड़ा सा ना इसको हेयर स्टाइल बना दिया है, ऊपर से दिख रहा होगा आपको, देखिए इस तरह से बना दिया है। बस अब इसको क्या है, मैं तो छोटे छोटे से इसमें निकाल के इसकी इयरिंग्स वगैरह बना रही हूँ, इसकी नोज़ वगैरह मैंने बनाई है, तो सबको मैं तो छोटा छोटा सा आकार दे के इस तरह से बना रही हूँ। ये देखिए मैंने इयरिंग बना दी है इसके। और अब मैं इसके ना जो गले में है ना वो बना देंगे इसके, जैसे नेकलेस होता है ना इस टाइप से, तो वो थोड़ा सा उसका डिज़ाइन वगैरह मैं बनाने जा रही हूँ, तो वो बनाऊँगी। देखिए आप। तो छोटे छोटे से मैंने ना क्या करा, मोल्डेड क्ले लेके और उसको छोटे छोटे से बीट्स से बना के और उसके गले में लगा दिए। अब लगाऊँगी मैं, आपको दिखाती हूँ। बस अभी मैंने इयरिंग बनाए हैं और उसकी फेस की शेप बना दी है, ऊपर से क्या है इसके जो हेयर स्टाइल है वो बना दिया है, ठीक है। <clears throat> अब आगे से हमने दिखा देती हूँ मैं आपको। इसके देखिए छोटे छोटे से क्ले लेके ये इसके ना नेकलेस की शेप बना देती हूँ। ये देखिए बीट्स होते हैं ना जो, वो बना देना हमने छोटे छोटे से, ताकि इसका नेकलेस बन जाएगा बहुत ही सुंदर सा। और बाद में जब हम कलर करेंगे तो ना कलर में आपको पूरा अच्छे से दिखेगा कि मैंने क्या बनाया है, किस तरह से लग रहा है। ये देखिए तो ये अफ्रीकन डॉल बन रही है, ये देखिए, ठीक है। और बस नीचे वाली जो शेप है इसमें भी मैं थोड़ा सा लगाऊंगी ताकि वो अच्छे से दिखेगा, उसकी ड्रेस दिखेगी कि किस तरह से बनाया है। तो अभी तो मैं फ़िलहाल आपको दिखा रही हूँ कि मैं इसके देखिए किस कुछ फेस की शेप है ना, तो थोड़ा सा जो उसके चिक होते हैं उनको मैं थोड़ा सा उभार के दिखा रही हूँ ताकि अच्छे से दिखाई दिए, फेस की शेप आ जाए अच्छे से। और इसी तरह से बस मैंने इसका ना जो फेस का जो है पूरा डिज़ाइन मैंने बना दिया कि किस तरह से दिखेगा, ये देखिए आप, तो इस तरह से बन जाएगा। अब मैं क्या थोड़ा सा और मॉडल क्ले लेके बस इस तरह से रोटी की की शेप बना बना के तो मैं इसके कपड़ों के डिज़ाइन बना रही हूँ। तो ऊपर से भी मैंने एक पट्टी सी लगा दी है और अब मैं दूसरी पट्टी लगा रही हूँ ताकि इसके नीचे से भी दिखाई दे कि हमने कौन इसके जो ऊपर वाला टॉप होता है वो बन जाएगा। ये देखिए वो सब पीछे वाली शेप में भी लगा दिया मैंने, आगे वाले में भी लगा दिया और इसी तरह से मैं और भी लगाऊंगी तो इसका ना पूरा मतलब ऊपर वाला जो टॉप होता है वो बन जाएगा। ये देखिए आप।
और इस तरह से उसकी ना पूरी जो टॉप है पूरा पीछे साइड और बैक साइड भी पूरा शेप दे दी मैंने। और अब उसके बाद अब इसमें कलर करेंगे। तो कलर करने के लिए सबसे पहले मैं ब्लैक कलर कर रही हूँ। तो ब्लैक कलर से उसकी आइज़ वगैरह, उसकी नोज़ है, जो भी है, फेस के जितने पार्ट्स हैं उनकी शेप दे रही हूँ मैं, ताकि अच्छे से उभर के आ जाए और अच्छे से दिखें। और उसकी जो आउटलाइन है वो भी मैं ब्लैक कलर से ही कर रही हूँ। ये देखिए आप।
और बस इसके धीरे धीरे करके बस मैंने इस तरह से इसकी शेप बना दी ताकि ये पूरा आउटलाइन सी है इसकी पूरी अच्छे से हो जाएगी और ये अच्छे से दिखेगा हमें, क्योंकि इसका टॉप कौन सा है, ऊपर वाला पार्ट कौन सा है, फेस की शेप कैसी है। तो मैंने ये सब की सब ना पूरी ब्लैक कलर से और, और एक्रेलिक कलर का यूज़ किया है मैंने इसमें, ठीक है, इस तरह से शेप दे दी। और अब मैंने क्या करा, रेड कलर को और थोड़ा सा मैंने वाइट कलर लिया और थोड़ा सा मैंने येलो कलर लिया, एक्रेलिक कलर, इन सबको ना मैं मिक्स कर दिया। और अब इसकी मैं क्या कर रही हूँ, फेस की जो स्किन वगैरह है उसमें मैं ना इसको लगा रही हूँ ताकि ये अच्छे से दिखेगा, ठीक है। स्किनी कलर बनाने के लिए मैंने इस तरह से किया क्योंकि थोड़ा सा डार्क भी चाहिए ताकि अच्छे से दिखे भी कि डॉल है ये, क्योंकि पूरा अगर हम स्किनी कलर करेंगे तो ये आ, मतलब अच्छे से साइन नहीं करेगा और हमें दिखेगा नहीं फिर कि ये डॉल है कि नहीं है, नॉर्मल सा लगेगा। तो इसलिए मैंने थोड़ा सा उसको उभारने के लिए थोड़ा सा डार्क किया। और बाकी जो अब इसका हेयर स्टाइल है उसके लिए मैंने क्या है स्काई ब्लू कलर का लिया और उसको उसके हेयर स्टाइल में कर दिया। और उसके जो बीच वाली शेप है, बीच में मैंने ब्लैक ब्लैक किए और उसके ऊपर से फिर मैंने क्या करा, थोड़ा सा मेरे पास ग्लिटर कलर थे रेड कलर के, तो उनका उपयोग किया मैंने ताकि उसके जो हेयर स्टाइल है वो और भी अच्छे से उभर के आए। तो इस तरह से मैंने इसके जो बीच बीच वाले पार्ट है हेयर स्टाइल के, उसके ऊपर मैंने ग्लिटर का यूज़ किया है, रेड वाले ग्लिटर का, ठीक है। ये देखिए। और उसके जो इयरिंग है उसमें भी मैंने ग्लिटर लगा दिया और बाहर से उसकी येलो कलर कर दिया ताकि जो इयरिंग है वो दिखे। और साथ में उसके जो नेकलेस है उसमें भी मैंने बीच बीच में येलो कलर और साथ साथ में मैंने और भी मतलब जो रेड कलर है उनका उपयोग किया है ताकि अच्छे से और भी उभर के आए और अच्छे से दिखे। ये देखिए। और उसके ऊपर से जो पट्टी बनी हुई थी उसमें भी मैंने येलो कलर कर दिया और जो उसके गले वाला जो शेप थी वहाँ पर भी मैंने इसका येलो कलर सा कर दिया है और साइड में उसके मैंने ब्लैक कलर किया है ताकि और भी अच्छे से दिख के दिखे, दिखे ये और उभर के आए। और ऊपर से जो उसके जो बाल हैं वो उनका कलर मैंने ब्राउन किया है, ये देखिए। क्योंकि तो कि थोड़ा ना अलग सा दिखना चाहिए ना, स्किन से थोड़ा सा अलग दिखे, तो इसलिए मैंने इस तरह से कलर किया है। बाकी जो उसका टॉप है उसमें मैंने स्काई ब्लू कलर कर दिया है, थोड़ा सा डिफरेंट दिखेगा ना और अच्छे से उभर के आएगा। और जो उसकी आईज़ है उसमें भी मैंने थोड़ा सा ब्लू कलर कर दिया है। आईब्रोज मैंने इसकी ब्लैक करी है, ठीक है। और अच्छे से दिखेगी, डॉल दिखेगी, बहुत सुंदर सी लगेगी, इसलिए इसलिए मैंने थोड़ा सा कलरों का थोड़ा सा मतलब जो भी मैंने यूज़ किया है वो थोड़ा देख के किया है। और उसके नेकलेस है उसमें येलो कलर था और बीच बीच में बीड्स थे जो, और उसके जो साइड साइड से पट्टियाँ बनी हैं उसमें मैंने ग्रीन कलर कर दिया जो उसकी ग्रीन होता है। बाकी जो उसके नीचे वाली है स्कर्ट सी है उसमें मैंने रेड कलर किया है, बाकी रेड नहीं है ऑरेंज कलर किया है। बाकी जो मैंने इसके नीचे से मैंने मॉडरेट कलर से थोड़ा सा उसके ना जो फ्रॉक का डिज़ाइन दिखाने के लिए, जो उसकी मतलब स्कर्ट है ड्रेस की डिज़ाइन दिखाने के लिए मैंने इस तरह से एक पट्टी सी बना दी थी, थोड़ा सा उभार के उसको थोड़ा और अच्छे से दिखेगा ये। ये देखिए। और उसके नीचे वाली उसमें मैंने ब्लैक कलर कर दिया। तो ये देखिए हमारी डॉल तैयार हो चुकी है। बाकी मैंने थोड़ा सा गोल्डन कलर भी कर दिया था। नेक्स्ट भी हम दिखाएंगे, एक और मैं आपको क्राफ्ट दिखाने जा रही हूँ, वो भी ग्लास बोतल का ही यूज़ किया जाएगा, ठीक है। तो उसमें मैं क्या कर रही हूँ, मैंने फेविकोल लिया है, फेविकोल में थोड़ा सा मैंने पानी मिक्स कर लिया है और फिर से हम टिश्यू पेपर लेंगे। तो टिश्यू पेपर को मैंने थोड़ा सा कट कर लिया बीच में से क्योंकि काफ़ी बड़ा था वो।
तो कि इतना लिया है जितनी कि ये बोतल में कवर हो जाए, ठीक है। अब ये बोतल में हमने इसको इस तरह से पूरा कवर कर लेना है और उसके बाद हमने क्या करना है, जो फेविकॉल और मैंने पानी जो मिक्स किया है उसको हमने इसके ऊपर लगा देना पूरा सा, ताकि ये अच्छे से क्या इसमें पेस्ट हो जाएगा पूरा। ये जो टिश्यू पेपर है ये इस तरह से पेस्ट हो गया। और फिर हमने नेक्स्ट फिर हमने एक्रेलिक कलर, एक्रेलिक कलर नहीं मतलब हमने फिर से मोल्डेड क्ले लिए हैं दोनों और उसको फिर हमने एक साथ मिक्स कर लिया है। थोड़ा सा मैंने इसमें टेलकम पाउडर लिया है क्योंकि वो हाथों में ना पेस्ट चिपक रहा था अच्छे से, तो मैंने मैंने कहा चिपकना नहीं चाहिए, तो इसलिए मैंने थोड़ा सा ना टेलकम पाउडर का यूज़ किया है। और उसके बाद मैंने क्या करा है, जितनी भी मोल्डेड क्ले थी उनको सबको इकट्ठा करके उसके बाद छोटे छोटे से पीस कर लिए। ये देखिए थोड़ा मैं ना मतलब स्पीड इसकी बढ़ा रखी है क्योंकि काफ़ी ज़्यादा बड़ी वीडियो हो गई थी वीडियो, फिर आप लोग पूरी वीडियो देख नहीं पाओगे, इसलिए मैंने थोड़ा सा उसको कट करके इस तरह से किया है। देखिए और उसके बाद फिर मैंने एक अपने पास, मेरे पास मेरा नेल फाइलर पड़ा था, तो अगर आपके पास इसके टूल्स हैं तो आप उसको यूज़ भी कर सकते हो। तो ये मैंने मोर के पंख बनाने जा रही हूँ, इस तरह से मैंने इसके साइड साइड में निशान लगाए और उसके बाद बीच में क्या है पेन से डॉट किया है, ताकि ये मोर का जो पंख होता है ना, peacock का जो पंख होता है वो बनाने जा रही हूँ मैं, ठीक है। बेसिकली आपको ये दिख रहेगा कि, कि मैं क्या बनाने जा रही हूँ, तो ये इस तरह से बनाया क्योंकि थोड़ी मैंने स्पीड बढ़ा रखी है तो आपको पता नहीं चल रहा होगा, ठीक है। आगे मैं आपको दिखा दूँगी अच्छे से, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने क्या फेविकॉल फिर से लिया है और अब क्या करेंगे, जो मैंने मोर के पंख तैयार किए हैं ना सारे के सारे, ठीक है, उनमें क्या करना है, मैंने फेविकॉल लगाया और उसके बाद फिर इसको फिर हमने इसमें बोतल में इसको पेस्ट करते जाना है। ये देखिए इस तरह से, ठीक है। सेप दे दी है मोर के पंख की, ठीक है। मैंने नेल फाइलर का यूज़ किया है ताकि उसके जो क्रॉस लाइन होती हैं वो बनाने के लिए, और बीच में डॉट के लिए मैंने पेन का यूज़ किया है, ठीक है। बस इसी तरह से हमने क्या करना है, सारी के सारे जितने ये मैंने पंख बनाए हैं इनको हमने बोतल में पेस्ट कर लेना है, ठीक है। उसके फेविकॉल लगाते जाना है और इस तरह से सारे के सारे हमने इसमें पेस्ट कर लें। अभी बाद में आपको दिखेगा तो बहुत अच्छा दिखेगा, ठीक है। अभी आपको ऐसा लग रहा होगा कि क्या बन रहा है ये, लेकिन ये बाद में अगर आपको दिखेगा तो बहुत ही अच्छा सो पीस बन जाता है, ये बहुत ही सुंदर लगता है, ठीक है, जो आप मार्केट से खरीदते हो उस तरह से, ठीक है। अब हमने क्या करना है, peacock की एक शेप दे दी है मैंने मोल्डेड क्ले से, और इसको भी मैंने फेविकॉल लगा के इस बोतल में क्या है बीच में पेस्ट कर लेना है। ये देखिए इस तरह से यहाँ पर हम इसको पेस्ट कर लेंगे। उसके बाद फिर हम इसको थोड़ी देर के लिए ना ड्राई होने के लिए रखना है हमने, और उसके बाद फिर सारे के सारे हम क्या कलर करेंगे। तो मैं आगे आपको दिखाती हूँ कि हमने किस तरह से कलर करना है। बस इसके अब मैंने ये आइज़ वगैरह भी बना ली, छोटे छोटे से क्या मोल्डेड के लिए लेके छोटे छोटे से गोले बनाए और इसमें इसकी ना आइज़ भी बना दी मैंने, उसकी बीक वगैरह बना दी है, शेप दे दी मैंने इसको, ठीक है। और उसके बाद फिर मैं अब इसके जो जो बड़े वाले पंख होते हैं ना वो बनाने जा रही हूँ। बस उसमें मैं थोड़ा थोड़ा सा शेप दे रही हूँ, ठीक है। तो आपके पास कुछ भी हो टूल्स हो तो उससे आप इसको इसकी शेप दे सकते हो। इस तरह से देखिए जिस तरह से मैंने बनाया है ये। अब उसके ऊपर मैंने क्या है ब्लैक कलर कर दिया क्योंकि काफ़ी ड्राई हो चुका था। उसके बाद फिर मैंने इसको ब्लैक कलर कर दिया, तो पूरे में ही मैंने पहले ब्लैक कलर कर दिया है, ठीक है। ब्लैक कलर इसलिए किया है क्योंकि इसका ये पूरा बेस बन जाएगा। और आपको पता है जो peacock होता है ना उसमें ब्लैक भी होता है, ग्रीन भी होता है और भी कई सारे कलर होते हैं, तो उसे ताकि ये अच्छा सा peacock बनेगा। उसके ऊपर फिर मैंने क्या करा, ब्लैक कलर ये ग्रीन कलर ले लिया, ब्लैक के ऊपर मैंने ग्रीन कलर कर दिया, ठीक है। तो उसके पहले मैंने इसको ड्राई होने दिया, उसके बाद फिर मैंने किया क्योंकि वे एक एक कलर उभर के आएगा तो ये अब बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। उसके बाद फिर मैंने इसको अच्छे से कर लिया है, सारे के सारे जितने भी थे ये peacock के ऊपर भी और उसके जो पंख थे सब में। अब मैंने गोल्डन कलर का लिया है, ग्लिटर लिया है और इसके ऊपर लगा दिया मैंने थोड़ा थोड़ा करके। फिर मैंने इसको ड्राई तो ये हो गया था, तो अब मैंने क्या है फिंगर्स की सहायता से क्या है पूरे अच्छे से इसके ऊपर लगा दिया। और जो उसके साइड वाले जो पंख थे ना उसमें भी मैंने अच्छे से बहुत मतलब अच्छे से लगाया है, जो ग्लिटर लगाया है, ताकि इसकी मतलब ये दिखे अच्छे से, साइन करे दिखे, ठीक है। अब उसकी बीक में मैंने क्या करा, वाइट कलर कर दिया थोड़ा सा, ताकि ये अलग सा डिफरेंस से दिखे, थोड़ा पता चल जाए कि इसकी बीक है। और उसकी जो आईज़ है उसमें मैंने ब्लैक कलर कर लिया है और उसकी आईज़ को पूरे अच्छे से शेप दे दिए मैंने, ठीक है। और अब उसके बाद मैंने क्या करा, स्काई ब्लू कलर लिया और इसके जो पंख थे उसमें मैंने उसके बीच बीच में जो डॉट होते हैं उसमें मैंने स्काई ब्लू कलर कर लिया, ये देखिए, ताकि दिखे कि ये इसके पंख हैं ये, ये देखिए। और उसके बाद फिर हमने क्या करना है, इसकी जो मैंने जो इसकी क्रॉस लाइन होती है उनमें भी मैंने क्या करा, स्काई ब्लू कलर का ही उपयोग किया है, ताकि उसके, क्योंकि इसके जो पंख होते हैं ना आपको पता ही है कलरफुल से होते हैं, कई सारे कलर होते हैं, तो इसलिए क्या उसको दिखाने के लिए मैंने इसके ऊपर भी मैंने ये देखिए इस तरह से ना इसकी लाइनिंग होती है ना जो, इन लाइनिंग में भी मैंने इसके <clears throat> sky blue colour कर दिया। और इसी तरह से मैंने पूरी पूरी जितनी भी लाइनिंग थी और उसके जो बीच में डॉट थे सब में मैंने स्काई ब्लू कलर कर दिया। इससे क्या है बहुत ही अच्छा साइन आएगी इसमें और बहुत ही अच्छे से उभर के आएगा। अब मैंने ले लिया येलो कलर, ठीक है। येलो कलर से क्या मैंने उसकी जो आईज़ थी वो उसमें ब्लैक कलर होगा तो थोड़ा वो दिख नहीं रहा था अच्छे से, तो फिर मैंने उसकी जो शेप दे दी इसकी आईज़ की थोड़ा सा, ठीक है। इसमें उसके बाद फिर मैंने जो इसमें जो उसके पंख थे उसके फिर आउटसाइड से फिर मैंने थोड़ा सा इसमें येलो कलर किया और जो उसकी लाइनिंग थी उसके ऊपर फिर मैंने येलो कलर कर दिया ताकि वे और उभर के आए, क्योंकि आपको पता ही है मोर के जो पंख होते हैं वो कलरफुल होते हैं, उसमें ग्रीन भी होता है, येलो भी होता है, ब्लैक भी होता है, ठीक है ना, गोल्डन भी होता है, तो सारे कलर होते हैं उसमें। तो मैंने उसको और अच्छा सा दिखाने के लिए इस तरह से मैंने सारा की सारा पूरा अच्छे से इसमें और भी कलर कर दिया, देखिए। और इस तरह से ये बन के आया है हमारा peacock, ये देखिए बहुत ही सुंदर लग रहा है और बहुत ही अच्छा सोपीस भी, सोपीस बन चुका है ये। तो इस तरह से आप अपने घर में इसको डेकोरेट कर सकते हो, ठीक है। मेरे घर में तो ये बन चुका है, आप भी बना सकते हो इसको। और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, कमेंट करना। मिलते हैं नई वीडियो के साथ, नए ब्लॉग के साथ, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय बाय। सपोर्ट कीजिए हमें ज़रूर, ठीक है। Okay friends, bye bye.
You hurt me, you did, several times. It hurts to admit that we're no different. I find it hard to commit, but you don't even try. Still, I'm better with than without you. Oh, I, I'm on it, I want it, but why?